एटी एन लाइब में आपका स्वागत है मैं मौजूद हूं महराज गंज सहर की काजी बैजार में और आप इस समय देख सकते हैं लोग परधान मंतरी के आहान पर किस तरह दीप और जलित का कारकरम कर रहे हैं लोग जैसे ही नौ बजा है लोगों में उच्ता का नजार आ रह है लोग पूरी तरह से दीप और जलित करने के लिए अपने दर्वाजे पर अपने खिड़कियों के पास अपने च्छतों पर पूरी तरह से दीप का पर जलित कारकरम का आनंद ले ले हैं लोगों में उच्सा देखने को मिल रहा है कि अब देख सकते हैं लोगों में कितना उच्सा है जिस तरह से देश के परधान मंतरी मोदी जी ने पांच अप्रील को रात के नौ बज़े जैसे ही नौ बज़ा हुआ है लोग अपने दरवाजे पर कितने उच्सा के साथ कारकरम को बखुवी निवा रहे हैं लोगों में कितना उच्सा है आप सिधे इस कमरे की नजर से देख सकते हैं महराज गंज का ये काजी बज़ार का मुहला है और यहां लोग काफी उच्सा में हैं इस कारकरम को लेकर लो कर रहे हैं लोगों में कितना उच्सा है लोग अपने छतों पर कितना उच्सा के साथ इस कारकरम को सफल बनाने में लगे हुए हैं और इस मानए पर्धान मंतरी मोदी जी के आहान पर लोग अपने फोन बालकुनियों और घरों के दरवाजे पर पूरी तरह से दीप को बढ़ा रहे हैं कि एटियन लाइब के लिए साहिल कुमार महराज गंजी जनता इस बिचार इस मनोबल के साथ आगे बढ़ रहे है कि इस बीमारी से हम लोग लड़ करके अपने देश को सुरक्षित करें अपने समाज को सुरक्षित करें और माननी परधान मंतिजी द्वारा बताये करें कदम पे हम लोग आगे बढ़ें इसी के समक्ष में हमारे घर के आजपास में देखिए या दीप पर जोलित करके हम सब एक दूसरे के साथ घुल मिल करके इस आनंद के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि इस कोरोना जैसी बीमारी से हमें किसी भी परकार का कोई कस्ट नहीं है और हम सब मानेनिये परधानमंत्री जी के साथ है इस बीमारी में लड़ने के लिए एक भारत समक्ष भारत स्वस्थ भारत स्वक्ष भारत के साथ हम लोग परदानमंत्री के साथ आगे बढ़ रहे हैं इसी के साथ हम लोग बहुत आनंद में हैं और पूरा मेरा कोल